अयोध्या में राम मंदिर के भीतर प्राण प्रतिष्ठा की पूजा अर्चना अभी से चल रही है 16 तारीख से, लेकिन प्राण प्रतिष्ठा से एक दिन पहले जो आम लोग हैं वो भी अपने अपने तरीके से राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं। ये जो आप माहौल देख रहे हैं, ऐसा माहौल अयोध्या में जगह-जगह देखने को मिल रहा है। एक तरीके से लोग अपने अपने तरीके से भजन गा करके प्राण प्रतिष्ठा में योगदान दे रहे हैं। आप लोग कहाँ से आए हैं बाबा?
नेपाल से। नेपाल से।
क्या मन में लेकर के आए हैं यहाँ?
दर्शन करने के लिए।
तो दर्शन हुए अभी?
जा रहे हैं।
दर्शन के लिए जा रहे हैं। आप लोग कहाँ से आए हैं?
संभल से दर्शन के लिए।
क्या, क्या मन में है?
राम जी की बहुत तमन्ना थी, हम आए हैं देखने के लिए।
तो माहौल कैसा है यहाँ का?
माहौल बहुत अच्छा है, साफ सफाई।
आप लोग संतुष्ट हैं?
जी जी संतोष है।
तो क्या कुछ यहाँ देखने को मिल रहा है, किस तरीके से ये माहौल है?
यह जो है अवसर जो है विश्व पटल पर जो है छाया हुआ आज अवसर है और आज हम लोग जो है बहुत धन्य हैं कि राम नगरी में आने का जो है मौका मिला है और पूरे विश्व के लोग या पूरा विश्व पटल देख रहा है। आज यहाँ तक कि, कि जो विदेशों में जो है बाईस तारीख को अवकाश घोषित कर दिया गया है और यह हम लोग धन्य हैं कि ऐसे जो है अयोध्या नगरी में आज, आज हम लोगों का पता।
क्या उद्गार है मन में?
बहुत खुशी का पल है और बहुत अपने आप को हम लोग प्राउड फील कर रहे हैं कि राम जन्मभूमि पे हम लोग आए हुए हैं। ये हम लोग का सौभाग्य है और मैं इसका श्रेय देवरहा बाबा को देना चाहूँगा, जो बहुत साल पहले भविष्यवाणी कर दी थी कि राम जन्मभूमि पे मंदिर बनेगा और सपना साकार हो गया।
अयोध्या का माहौल कैसा लग रहा है?
माहौल यहाँ खुशनुमा है, दीवारों पर तक राम नाम बिल्कुल लिखा हुआ है, सभी लोग प्रसन्न हैं। हम महर्षि देवरहा बाबा के आश्रम देवरिया से आए हुए हैं। देवरहा बाबा ने चौंतीस साल पहले भविष्यवाणी की थी कि जाओ बच्चा, राम मंदिर बनेगा, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सभी मिलकर बनाएंगे। वो उनका सपना साकार हुआ, देवभूमि धन्य हो गई, स्वर्ण अक्षरों में देवभूमि देवरिया का नाम लिखा जा रहा है। और।
तो इस तरीके से लोग मगन हैं, प्रसन्न हैं, भजन गा रहे हैं और अपने अपने तरीके से प्राण प्रतिष्ठा में योगदान दे रहे हैं। ये जन योगदान है राम भगवान की जो रामलला की मूर्ति है उसकी प्राण प्रतिष्ठा में। रविकांत, ABP NEWS, अयोध्या।